Hello friends, ten miles peach blossom के पार्ट फाइव में आपका स्वागत है। लीजिन को याद आता है कि सीन अक्सर ही मोर्टल वर्ल्ड में जाया करती थी। उसे लगता है कि सीन ज़रूर वहीं पर होगी। लीजिन फ़ौरन वहां जाने के लिए निकलता है। बाहर उसे एक औरत आती है जो अपनी जान की भीख मांगती है क्योंकि सुवान नू उसे सजा देने वाली थी। लीजिंग उसे बचाता है। वो सुवान नू के ऊपर गुस्सा होता है। सुवान नू कहती है कि इतने सालों बाद भी तुम आज भी सीन को याद करते हो, उसके पास ऐसा क्या है जो मेरे पास नहीं है। लीजिंग वहां से चला जाता है। सुवान नू दुखी होती है। लीजिंग माउंट जुंजी के पास पहुंचकर शहर में उसे ढूंढता है और उसके बाद वो जंगल में भी वहां पहुंचता है जहां बाई चियान येहुआ के साथ रह रही थी, लेकिन उसे उसकी झोपड़ी नजर नहीं आती है क्योंकि येहुआ ने मैजिक करके उसे छुपाया हुआ था, अपने प्रोडक्शन में रखा हुआ था। येहुआ लीजिंग से मिलता है। लीजिंग उसे बताता है कि वो सीइन की तलाश कर रहा है जिसका ये पावरफुल फैन है। ये हुआ उससे कहता है कि इस एरिए में कोई भी बाहरी दखल अंदाजी नहीं दे सकता है, ये अब हेवन का एरिया बन चुका है। लीजिंग उससे माफी मांगता है। ये हुआ कहता है कि मुझे सीन के बारे में बस इतना ही पता है कि मो युआन के साथ वो कहीं चला गया और उसका कुछ भी अता पता नहीं है। ये हुआ उससे वो जेट फैन ले लेता है क्योंकि वो फैन हेवन को बिलोंग करता था। ये हुआ बाईचियान के पास वापस आता है और देखता है वो टेबल पर ही सो गई है। वो उसे बेड पर सुलाता है। बाईचियान की नींद खुलती है। वो देखती है कि ये हुआ उसका ख्याल रख रहा है। ये हुआ और बाईचियान दोनों ही एक दूसरे से प्यार करने लगे थे। इधर हेवन में फेंग जियू डोंग हुआ से मिलने के लिए परेशान रहती है। आखिरकार सीमिंग उसकी हेल्प करता है। वो उसके तोड़े हुए फूलों को डोंग हुआ के रूम में रख देता है। वहाँ डोंग हुआ और थर्ड प्रिंस रहते हैं। उन लोगों को वो फूल काफी पसंद आता है तो सीमिंग उस मेड को बुलाता है जिसने वो फूल सजाया था और वो फेंग जियू रहती है। वहाँ पर लेडी चैंग भी पहुँच जाती है और वो सभी ऐसा प्रिटेंड करते हैं कि कोई भी फेंग जियू की हेल्प नहीं किया है डोंग हुआ से मिलवाने में। डोंग हुआ भी स्माइल करके सारी बात समझ जाते हैं और कहते हैं कि ऐसा नाटक करने की जरूरत नहीं है। थर्ड प्रिंस को भी फेंग जियू की रियल पहचान का पता चलता है कि एक्चुअली में ये फॉक्स प्रिंसेस है। वो फेंगजियू से मजाक करते हैं कि तुम यहाँ पर अपना कर्ज चुकाने आई हो या फिर ये कोई अफेक्शन है, लेकिन फेंगजियू कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो बस डोंग हुआ का कर्ज चुकाने आई थी, मैं उनके लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं रखती हूँ, ऐसी कोई भी बात हमारे बीच में नहीं है। इधर बाई चियान ये हुआ से कहती है कि अब तुम ठीक हो गए हो तो तुम्हारे जाने का समय आ गया है, मेरे पास अब अनाज भी नहीं बचा है कि हम दोनों का गुजर बसर हो सके। ये हुआ थोड़ा सा अपसेट होता है। वो कहता है कि तुमने मेरा ख्याल रखा और मेरी जान बचाई, मैं उसका कर्ज कैसे उतार सकता हूँ, क्या तुम चाहती हो कि मैं यहाँ से चला जाऊँ? बाईचियान कहती है नहीं, ऐसा नहीं है, तुम सिर्फ एक तरीके से ही मेरा कर्ज उतार सकते हो, मैं अब अकेली नहीं रहना चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि तुम जिंदगी भर मेरे साथ रहो, तुम अपने आप को मेरे नाम कर दो। ये हुआ बाईचियान के करीब जाता है और कहता है ठीक है। बाईचियान कहती है कि हमें शादी की तैयारियां करनी होगी। ये हुआ कहता है तुम मुझसे शादी करना चाहती हो?
बाई चियान कहती है हाँ। तो आगे वो दोनों ही शॉपिंग करने जाते हैं मैरिज के लिए और बाजार में ली जिंग जो सीइन की तलाश कर रहा था उसे बाईचियान की हल्की सी झलक दिखती है और वो उसे ढूंढने लगता है, लेकिन वो बाईचियान तक नहीं पहुंच पाता है। इधर बाईचियान और ये हुआ दोनों ही मैरिज के लिए तैयार रहते हैं। बाईचियान कहती है कि तुम्हारी फैमिली इस बारे में क्या सोचेगी, तुमने खुद से ही मैरिज कर ली। ये हुआ कहता है कि मेरे फैमिली का मैटर कॉम्प्लिकेटेड है। बाईचियान पूछती है कि कहीं तुम्हारी शादी कहीं तय तो नहीं है, तो ये हुआ उसके पास आता है और उसे प्रॉमिस करता है कि वो कभी भी उसे धोखा नहीं देगा। बाईचियान और ये हुआ दोनों ही शादी की रस्में करते हैं और उसके बाद बाईचियान ये हुआ से कहती है कि अगर तुमने कभी भी मुझे धोखा दिया तो याद रखना कि ये सारे रिश्ते टूट जाएंगे और मैं तुम्हें हमेशा के लिए छोड़ दूंगी। ये हुआ कहता है यही तो मैं भी चाहूंगा ना। बाईचियान कहती है मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। ये हुआ स्माइल करता है, फिर वो उसे अपनी आंखें बंद करने के लिए कहता है और फिर वो दोनों किस करते हैं। इधर सूजिन अपनी दासी को हेवन किंग के हरम में शामिल होने के बाद बताती है कि वो ऐसा इसलिए की है कि उसकी रैंक यहाँ हाई हो जाए और वो ये हुआ से मैरिज कर सके। आगे सुजिन हेवन किंग से कहती है कि उसे अपने क्लैन में पूर्वजों की पूजा करने के लिए जाना है और एहुआ को वो उसके साथ भेज दे। इधर सुआन नु प्रिंसेस यानजी को मिलिट्री सील दे देती है ताकि वो अपने बड़े भाई लियुआन को आजाद करा सके, लेकिन इस मदद के पीछे उसका कोई अच्छा मकसद नहीं था, बल्कि एक साजिश ही थी। वो चाहती थी कि लीजिंग को लगे कि उसकी बहन ने भी अपने बड़े भाई के लिए उसे धोखा दे दिया और इस तरीके से लीजिंग को केवल सुआन ही उसकी अपनी लगे। सुआन एक बार फिर से बाई चियान यानी कि सीइन का भेष बनाकर लीजिंग के पास जाती है, जो सीइन के प्यार के दर्द में डूबा रहता है। बाई चियान के खाना बनाने की स्किल अच्छी नहीं थी, हमेशा कुछ न कुछ गड़बड़ होती थी। इस बार उससे आग लग जाती है, पूरी झोपड़ी जलने लगती है। बाई चियान दुखी और परेशान होती है। ये हुआ कहता है कि तुम्हें खाना बनाने की क्या जरूरत थी। वो कहती है कि हर बार तुम ही खाना बनाते थे और मैं चाहती थी कि इस बार मैं भी तुम्हारे लिए कुछ करूं। बाईचियान को याद आता है कि उनके मैरिज का सारा सामान तो अंदर ही है, वो उसे लेने जाती है। ये हुआ उसे रोकता है कि कहीं वो घायल न हो जाए और उसके बाद जब बाईचियान काफी ज्यादा परेशान होती है तो वो उसकी आंखें बंद करके मैजिक से आग बुझा देता है और सब ठीक कर देता है। बाईचियान ये सब देखकर शॉक्ड हो जाती है। वो डर जाती है कि ये हुआ कोई मॉन्स्टर है। उसे गोल्डन टाइगर याद आता है। वो सोचती है कि ये हुआ गोल्डन टाइगर है। वो कहती है तुम एक मॉन्स्टर हो, तुम्हें यहाँ से तुरंत चलना चाहिए, नहीं तो वो ड्रैगन आकर एक बार फिर से तुम्हारे ऊपर हमला कर देगा। ये हुआ उसे रोकता है। वो कहता है क्या तुम्हें फर्क नहीं पड़ता है कि मैं एक मॉन्स्टर हूँ? वो कहती है नहीं। वो कहती है कि मैंने तुमसे शादी की है और तुमसे प्यार किया है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम इंसान हो या मॉन्स्टर। ये हुआ कहता है कि मैं मॉन्स्टर नहीं हूँ, मैं तो एक नॉर्मल इंसान हूँ। ये हुआ उसकी बातों को सुनकर इमोशनल हो जाता है और उसे गले लगा लेता है। वो कहता है मैं कोई मॉन्स्टर नहीं हूँ, मैं तो एक इंसान हूँ जिसे थोड़ी बहुत मैजिक आती है। वो दोनों एक दूसरे को गले लगा कर खुश होते हैं। इधर फेंग जियू डोंग हुआ के पास आती है ये बात क्लियर करने के लिए कि उसका मकसद केवल अपना कर्ज चुकाना है और उससे ज्यादा कुछ नहीं। वो ये भी नोटिस नहीं कर पाती है कि उस समय डोंग हुआ के साथ हेवन किंग और कोई और भी है। फेंग जियो एम्बेरस होकर वहाँ से चली जाती है। हेवन किंग डोंग हुआ के साथ जाते हैं ये हुआ से मिलने के लिए और उसके थर्ड अंकल परेशान होते हैं क्योंकि उन्हें तो पता है कि ये हुआ तो मोर्टल वर्ल्ड में है। इधर ये हुआ उस समय जंगल में रहता है बाईचियान के साथ, लेकिन अचानक वो वहाँ से गायब हो जाता है और राइट टाइम पर हेवन में आ जाता है। हेवन किंग ये हुआ से उसकी और बाईचियान के मैरिज के लिए कहते हैं तो ये हुआ बहाना बनाकर मैरिज को डिले करने के लिए कहता है। हेवन किंग कहते हैं कि ये पहली बार है जब तुम मेरे खिलाफ कुछ बोले हो। वो उसे याद दिलाते हैं कि वो अपने सेकंड अंकल की तरह प्यार व्यार में पढ़कर कोई भी बेवकूफी नहीं करेगा। उनके जाने के बाद ये हुआ कि थर्ड अंकल जिनको सारी सच्चाई पता है वो ये हुआ से कहते हैं कि राजा ये कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे कि तुमने एक मोर्टल से शादी की है और हेवन किंग इसकी सजा उस मोर्टल को ही देंगे। उधर डोंग हुआ फेंगजियो से पूछते हैं कि क्या तुम सच में मेरा कर्ज चुकाने के लिए ही आई हो? तो वो कहती है हाँ। वो कहते हैं तो क्या तुम ऐसे मुझे चाय पानी देकर अपना कर्ज उतार सकोगी? वो उन्हें बताते हैं कि मोयान का भी उनके ऊपर एक कर्ज है और तुम क्या उस कर्ज को चुकाने में मेरी हेल्प कर सकती हो? और घूम फिर कर डोंग हुआ एक बार फिर से मोयुआन सी इन के बारे में ही पूछते हैं। फेंग जियो सोचती है कि ये बार बार सी इन यानी कि मेरी आंट के बारे में क्यों पूछ रहे हैं। वो एक बार फिर से उनसे झूठ बोलती है कि वो इस बारे में कुछ भी नहीं जानती है। वो उससे मैजिकल जेट फैन के बारे में भी पूछते हैं और वो उस बारे में भी मना कर देती है कि उसने उसे कभी नहीं देखा है। तो फेंग जियो गलती से एहुआ की कजन जियो के ऊपर रिंग गिरा देती है। जियो कहती है तुम एक प्रिंसेस हो, इसका मतलब ये नहीं कि तुम ऐसा बिहेवियर कर सको। तो फ्रेंड्स इसका नेक्स्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।